जय हिंद। आज की इस वीडियो में जानेंगे कि अगर आप voter card, new voter card या फिर आप करेक्शन के लिए वोटर कार्ड या फिर किसी भी प्रकार का कोई भी फॉर्म अगर फिलअप करते हैं तो लास्ट में जो सबमिट करने के बाद आपको रेफरेंस नंबर मिलता है, ठीक ना। तो रेफरेंस नंबर के माध्यम से आप अपना स्टेटस check kaise करेंगे, तो वोटर कार्ड का एक स्टेटस check करने का कंप्लीट प्रोसेस आपको हम इस वीडियो में बताने वाले हैं। तो वीडियो को लास्ट तक देख करके प्रोसेस को जान लीजिए। उसके बाद आप खुद से खुद के माध्यम से आप मोबाइल पे भी चेक कर सकते हैं इस प्रोसेस को अगर आप जान लेते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं बिना किसी देर के।
जब आप वोटर E C I dot gov in की Official website पर आएंगे तो पहला आपका जो होम पेज होगा कुछ इस प्रकार से आपको शो करेगा, ठीक। तो इस पेज पे आपको सबसे पहले लॉगिन करना होगा। तो यहाँ पे मेरा जो है लॉगिन करके पहले से रखें, इसलिए मेरा यहाँ पे जो है नाम शो हो रहा है। तो आपको जो है यहाँ पे लॉगिन करना होगा। तो यहाँ पे दो ऑप्शन आपको मिलता है, एक लॉगिन का एक साइन अप का। तो आपको लॉगिन के ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद नेक्स्ट पेज आपके सामने इस प्रकार से आ जाएगा। यहाँ पे आपको रजिस्टर मोबाइल नंबर, अपना पासवर्ड फिल करेंगे, कैप्चर को फिल करके रिक्वेस्ट ओटीपी पे क्लिक करेंगे, आपका ओटीपी आएगा। ओटीपी को यहाँ पे फिल करेंगे, वेरीफाई के ऊपर पे क्लिक करेंगे, आप जो यहाँ पे लॉगिन हो जाएंगे। लॉगिन होने के बाद जो आपका पेज इस प्रकार से ही शो करेगा। उसके बाद यहाँ पे ट्रैक एप्लीकेशन स्टेटस का आपको ऑप्शन मिल जाता है, तो यहाँ पे आप क्लिक करेंगे। जैसे यहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस प्रकार से आपका जो है एक पेज ओपन होगा। तो यहाँ पे सबसे पहले आपको अपना स्टेट को सिलेक्ट कर लेना है, ठीक। उसके बाद आपका जो रेफरेंस नंबर है जो कि आपने अप्लाई किया था आपका पीडीएफ में होगा और आपको मैसेज के माध्यम से आपको आया होगा, उसे यहाँ पे फिल करेंगे और सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। तो यहाँ पे जो है डाटा जो है मेरा जो सामने आ जा रहा है, जैसे कि यहाँ पे आप सब देख पाएंगे, ठीक ना। और जैसे कि यहाँ पे देख पाएंगे मैंने जो है अपना रेफरेंस नंबर डाला, सबमिट किया और यहाँ पे मेरा डाटा निकल के आ गया। और यहाँ पे मेरा देखें फॉर्म एक्सेप्टेड भी हो चुका है। मैंने जो सबमिट किया था वो डेट आठ नवंबर दो हज़ार तेईस था और यहाँ पे मेरा सबमिट हो चुका है। जब नीचे की तरफ यहाँ पे आएंगे तो आपके सामने जैसे कि इस पर क्लिक करते हैं तो मेरा नीचे के सामने देखेंगे आ, कुछ इस प्रकार से निकल के आ रहा है, ठीक। तो मतलब मेरा जो फॉर्म सबमिट किए थे बीएलओ भी अपॉइंटेड हो चुका था, फील्ड वेरीफाइड भी हो गया और एक्सेप्ट भी हो चुका था और इपिक जनरेट भी मेरा जो यहाँ पे ग्रीन टिक लगा हुआ है। मेरा जो इस अप्लाई जो हम किए थे इस अप्लाई करने के बाद जो मेरा बारह दिन में मेरा ये बन के आ गया था और यहाँ पे मेरा स्टेटस भी चेक कर पाएंगे। तो सिर्फ और सिर्फ हम इसके लिए ऑनलाइन अप्लाई किए थे, इसके अलावा और हम कुछ नहीं किए थे, कहीं पे कागज़ भी जमा नहीं किए थे। तो इस प्रोसेस से ही जो है अब जो नया पोर्टल जो इसी पोर्टल से आप जो अप्लाई कर सकते हैं। और कैसे अप्लाई आपको करना है इसका वीडियो हम ऑलरेडी बना चुके हैं, इस वाले वीडियो पे आप जो है जाके देख लीजिए, आप आ, उसके प्रोसेस को जानिए। उसके बाद जो है आप अपना अप्लाई कीजिए, आपका भी बन जाएगा, ठीक। तो इस प्रकार से जो है आप अपना स्टेटस को चेक कर सकते हैं। उसके बाद जो है आप अपना होम पेज पे आएंगे, यहाँ पे आपको इपिक डाउनलोड का ऑप्शन मिलता है, यहाँ पे डाउनलोड भी कर सकते हैं। यहाँ से नया जो है आप अप्लाई कर सकते हैं। अगर किसी तरह का आपको जो है आपको करेक्शन करना है तो इस वाले ऑप्शन पे आप क्लिक करके करेक्शन कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे देख पाएंगे जैसे कि यहाँ पे जो है आधार अगर आपको लिंक कराना है, जुड़ा हुआ नहीं है तो यहाँ से क्लिक करके आप जो है अपना आधार लिंक करा सकते हैं। उसके बाद डिलीट अगर करना चाहते हो तो डिलीट करने का भी ऑप्शन इस वाले फॉर्म पे क्लिक करके कर सकते हैं। उसके बाद ये जो है दूसरा फॉर्म है, इससे जो है आपको ज़्यादातर आप इसे यूज नहीं कर पाएंगे। ये जो है न्यू रजिस्ट्रेशन है, लेकिन ये जो है एनआरआई के लिए ही है, ठीक ना। तो ये जो प्रोसेस इस वेबसाइट पे आके ये सारा काम आपका ऑनलाइन होगा और कम से कम समय में आपका हो जाएगा। अपना मोबाइल नंबर आपको अपडेट करवाना हो, फोटो अपडेट करवाना हो, उसके लिए जो है फॉर्म आठ को आप फिल कीजिए करेक्शन वाला फॉर्म में। और कैसे करना है इसका भी वीडियो ऑलरेडी बना बना हुआ है, और अगर आप कमेंट करते हैं तो न्यू प्रोसेस से हम आपको बता देंगे कैसे आपको ये करना है। तो उम्मीद है कि ये वीडियो आपसे को पसंद आया होगा और वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए धन्यवाद और थैंक यू सो मच। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद और जय भारत।